नमस्कार दोस्तों, आपका संजीव ऑल इन वन में स्वागत है। किसान भाइयों, आज का हमारा टॉपिक है कि 40 से 50 दिन की हमारी गेहूं की फसल हो जाए तो इसमें कौन सा खाद लगाएँ, कौन सा उर्वरक लगाएँ जिससे कि हमारी पैदावार ज़्यादा से ज़्यादा हो। किसान भाइयों, 40 से 50 दिन के जब हमारे गेहूँ हो जाते हैं तो वो बहुत महत्वपूर्ण होते हैं। इसलिए महत्वपूर्ण होते हैं क्योंकि उसी टाइम ग्रोथ करने लगते हैं हमारे गेहूँ और उसी टाइम कल्ले, जो कल्ले होते हैं वो बढ़ने की अवस्था में होने लगते हैं। किसान भाइयों, बारिश भी ज़्यादा पड़ रही है और इसलिए गेहूँ का भी जो फुटाव है वो कम होता जा रहा है, तो इसलिए आपको क्या करना चाहिए क्या नहीं, मैं आपको बताने जा रहा हूँ। किसान भाइयों, अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारा चैनल सब्सक्राइब करें, जो लाल वाला बटन है उसे दबा दें और बेल आइकन घंटी को दबा दें, जिससे कि आपको हमारी वीडियो मिलती रहे। किसान किसान भाइयों, जब 40 से हमारी 50 दिन की हमारी फसल हो जाए तो हमें क्या करना चाहिए? किसान भाइयों, सबसे पहले जो नंबर वन पर खाद आता है वो आता है sagarika, sagarika गोल्ड। किसान भाइयों, इसमें सारे पोषक तत्व होते हैं और सबसे बेस्ट होता है ये अपने गेहूं के लिए। जैसे ये फसल है कि 40 से 45 या 50 दिन के आसपास की हो चुकी है तो इसमें आप sagarika लगा सकते हैं। जिन किसान भाइयों के लिए गेहूं में पीलापन आ रहा है या फुटाव कम कर रहा है और 40-45 दिन हो चुके हैं, 50 दिन के आसपास गेहूं हो चुके हैं और आपको लग रहा है कि हमारा गेहूं कुछ भी ग्रोथ नहीं कर रहा, तो आप इसमें sagarika का स्प्रे ले सकते हैं और पूरे खेत में छिड़काव कर सकते हैं। किसान भाइयों, हमारा दूसरा आता है किसान भाइयों, अगर इसके अगर आपका खेत बड़ा है ज़्यादा तो आपका बजट भी बढ़िया है, तो आप इसमें urea plus urea plus sulphur ले लेना 90% वाला। सल्फ़र से ये होता है कि जो इसका पैदावार जो ग्रोथ है वो ऑटोमेटिक अपने आप ही बढ़ने लग जाएगी एक बार गिनने से, इसलिए आप यूरिया में मिक्स करके सल्फ़र गिर दें। या फिर अगर आपको sagarika आपका आपके स्प्रे की व्यवस्था नहीं बननी हो तो आप यूरिया में मिक्स करके भी एक दानेदार फॉर्म वाला आता है, इसलिए आप इसे भी मार सकते हैं आप अपने खेत के अंदर। ये एक साथ मिक्स नहीं करना, अलग-अलग, या तो पहले आप यूरिया प्लस सल्फ़र मिक्स करके मार दें और फिर बाद में पाँच छः या दस दिन बाद आप अपने खेत में sagarika का स्प्रे कर दें या अपना यूरिया मिक्स करके sagarika को बिखेर दें। सबसे बढ़िया, सबसे बेस्ट रिजल्ट मिलेगा किसान भाइयों आपको। और किसान भाइयों, अगर आपके खेत में पानी भर गया हो तो इसे प्लीज़ अपने पानी निकाल दें अपने खेत से, अगर आपकी बारिश ज़्यादा पड़ गई हो। किसान भाइयों, ये सबसे बढ़िया मैंने आपको बताया था कि इस sagarika प्लस यूरिया प्लस आपको सल्फ़र ये आपको ले लेना है, और यूरिया प्लस सल्फ़र को तो एक साथ एक साथ मारना और sagarika की आपको डोज लेके अलग से मारनी है। किसान भाइयों, ये देख सकते हो किसान भाइयों, ये हमारे गेहूँ हैं, बढ़िया हो रहे हैं, इसमें हमने अभी डोज मारी है sagarika। किसान भाइयों, अगर हमारे प्लीज़ अगर हमारी वीडियो पसंद आई तो हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद किसान भाइयों।